हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Redmi के Note 11 में कस्टम रोम से वापस स्टॉक रोम में कैसे जा सकते हो। जैसे कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मेरा जो Redmi का Note 11 डिवाइस है इसके अंदर मैं वन प्लस की पोर्ट रोम को यूज़ कर रहा हूँ। तो गाइस अगर आप अपने डिवाइस में किसी पोर्ट रोम को यूज़ कर रहे हो, किसी कस्टम रोम को यूज़ कर रहे हो, किसी GSI को यूज़ कर रहे हो, तो आज की हमारी इस वीडियो को फॉलो करने के बाद आप अपने Redmi के Note 11 डिवाइस में कस्टम रोम से स्टॉक MIUI के अंदर जा सकते हो। लेकिन गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो मेथड बता रहा हूं, अगर आपने इस मेथड को थोड़ा भी स्किप किया तो हो सकता है आपका डिवाइस हार्ड ब्रिक हो जाए या फिर सॉफ्ट ब्रिक हो जाए। तो गाइस हो सके तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो मेथड बताऊं उसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना, स्किप करने की कोशिश मत करना। तो गाइस चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को। लेकिन अगर आपको भी जानना है कि आपके डिवाइस में Oxygen OS की कस्टम रोम यानी कि पोर्ट रोम कैसी है और आप इसे कैसे इंस्टॉल करोगे Redmi के Note 11 डिवाइस में, तो एक बार मेरी वीडियो की डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। मैंने दोनों वीडियो बना रखी है कि आप अपने Redmi के Note 11 डिवाइस में Oxygen OS को कैसे इंस्टॉल करोगे और इंस्टॉल करने के बाद आपको ये रोम कैसी लगेगी। तो गाइस एक बार वीडियो की डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो गाइस अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको कस्टम रोम से वापस स्टॉक रोम में जाना है। तो कस्टम रोम से स्टॉक रोम में जाने के लिए सबसे पहले आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, जहां पर आपको एक फाइल का डाउनलोड लिंक देखने के लिए मिलेगा। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको वो फाइल दिखा देता हूं। जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, ये वाली वो फाइल है MIUI की। आपको ये वाली जो फाइल है इसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगा। आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाके इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है, जो कि दो पॉइंट बयासी जी बी की है। इस फाइल को गाइस आपको अपने Redmi के Note 11 डिवाइस में इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आपकी जो TWRP की कस्टम रिकवरी है उसमें बूट करना है। उसमें बूट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने डिवाइस को ऑफ करना है। जैसे आपका डिवाइस ऑफ हो जाए आपको पावर प्लस में वॉल्यूम अप बटन को एक साथ में दबा के रखना है। जैसे आपका डिवाइस थोड़ा वाइब्रेट करे तो आपको सिंपली पावर बटन को छोड़ देना है, वॉल्यूम बटन को दबा के रखना है। इससे गाइस आपका जो डिवाइस है आपकी TWRP या फिर जो भी आप कस्टम रिकवरी यूज़ कर रहे हो उसके अंदर बूट हो जाएगा। जैसे कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मेरा डिवाइस TWRP custom recovery के अंदर सक्सेसफुली बूट कर चुका है। अब आपको सिंपली क्या करना है, इंस्टॉल के बटन पे जाना है। यहाँ पर जाने के बाद जो आपने जिप हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड की है उसको सिंपली क्लिक करके यहाँ से स्वाइप टू कंफर्म इंस्टॉल कर लेना है। लगभग 10 से 15 मिनट के अंदर गाइस आपके डिवाइस में ये जो जिप फाइल है ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगी। लेकिन गाइस मैं आपको बता दूं कि जब ये जिप फाइल इंस्टॉल हो रही हो तब आपको इस बात का ध्यान जरूर रखना है कि आपका जो डिवाइस है वो 50% से ज़्यादा चार्ज हो, यानी कि आपका जो डिवाइस है इस प्रोसेस के बीच में डिस्चार्ज ना हो जाए। और गाइस हो सके तो आप इस प्रोसेस के बीच में अपने डिवाइस के साथ ज़्यादा छेड़छाड़ मत करना, अपने डिवाइस को एक जगह पे छोड़ देना। ये वाली प्रोसेस 10-15 मिनट लेगी कंप्लीट होने में। तो गाइस मैं लगभग 10-15 मिनट वेट करके आपको बताता हूँ कि अब आपको आगे अपने डिवाइस के अंदर क्या करना होगा। जैसे कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, लगभग 10 मिनट के बाद हमारा जो डिवाइस है इसके अंदर जो हमारी जिप फाइल है MIUI वाली, ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। हमें कुछ एरो देखने के लिए मिल रहे हैं कि हमारे डिवाइस में जो वेंडर और सिस्टम रूट फाइल है वो माउंट नहीं हुई। तो गाइस अगर आपको भी कुछ इस टाइप के एरोस वगैरह देखने के लिए मिलते हैं तो इनको इग्नोर कर देना, क्योंकि हमारी जो जिप है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गई है। अगर आपको यहाँ पर अनसक्सेसफुली देखने के लिए मिलता है तो गाइस मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram Group दे रहा हूँ, मेरी Instagram आईडी दे रहा हूँ, वहाँ पर आके आप मुझसे हेल्प मांग सकते हो, मैं आपकी हेल्प जरूर कर दूंगा। लेकिन आप घबराइए मत, आपको ऐसा कोई भी एरो वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगा। जैसे कि आप सभी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, ये वाली जो जिप है ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगी। ये जिप जैसे इंस्टॉल हो जाए आपको सिंपली वाइप डाल्विक के ऊपर क्लिक करना है और आपका जो डाल्विक यानी कि कैच फाइल्स है उनको सिंपली वाइप कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली बैक चले जाना और बैक जाने के बाद जो वाइप का ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर क्लिक करना है, फॉर्मेट डाटा के ऊपर जाना है और आपको सिंपली यहाँ पर यस टाइप करके इंटर कर देना है, जिसकी वजह से आपके डिवाइस का जितना भी डाटा है वो सारा फॉर्मेट हो जाएगा। जैसे आपके डिवाइस का सारा डाटा फॉर्मेट हो जाए आपको सिंपली बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको एडवांस पे क्लिक करना है। एडवांस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा फ्लैश करंट TWRP, आपको इस पर क्लिक करके स्वाइप टू कंफर्म कर देना है। ऐसा करने से गाइस आपके डिवाइस में जो TWRP recovery है ये फिर से फ्लैश हो जाएगी, यानी कि आपके डिवाइस में जो TWRP recovery है वो रिमूव होकर स्टॉक रिकवरी नहीं आएगी। तो गाइस आप इस बात का ध्यान जरूर रखना, जैसे ही आप अपने Redmi के Note 11 डिवाइस में स्टॉक रोम को इंस्टॉल करोगे तो आपके डिवाइस की TWRP recovery चली जाएगी। तो इस प्रोसेस को जरूर कंप्लीट करना ताकि आपके डिवाइस के जो TWRP recovery है वो परमानेंटली बनी रहे। तो, तो गाइस जैसे ही मेरे डिवाइस में ये TWRP recovery successfully flash हो जाती है, मैं आपको बताता हूँ कि अब आपको आगे क्या करना होगा। तो जैसे कि आप सभी देख सकते हो सक्सेसफुली TWRP recovery हमारे डिवाइस में इंस्टॉल हो चुकी है। अब गाइस आपको सिंपली अपने डिवाइस को रिबूट टू सिस्टम कर देना है। तो गाइस अब मैं आपको बता दूं कि आपका जो डिवाइस है वो लगभग 5 से 10 मिनट के अंदर आपके सिस्टम के अंदर बूट कर जाएगा। तो गाइस सबसे पहले मैं इस वीडियो को थोड़ा स्किप करके आपको दिखा देता हूं कि मेरा डिवाइस मेरे सिस्टम के अंदर बूट होता है या फिर नहीं। लेकिन गाइस अगर आप यहां तक वीडियो में बने हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। जैसे कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो लगभग 5 मिनट लगे और हमारे डिवाइस में जो MIUI 13 है ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। तो गाइस आज की इस वीडियो को देखकर आप समझ गए होंगे कि आपको कस्टम रोम से अपने Redmi के Note 11 डिवाइस के अंदर स्टॉक रोम को कैसे इंस्टॉल करना है। तो गाइस अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस बनाता रहूँगा। बाकी गाइस हो सके तो मेरे मोटिवेशन के लिए आप नीचे कॉमेंट भी जरूर कर देना।
तो चलिए गाइस अब हम मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।